मेरे प्यारे साथियों, आज 8 मई 2020 का CURRENT AFFAIRS इस वीडियो में कवर करेंगे। आपके इस पसंदीदा यूट्यूब चैनल का नाम है वाईफाई एग्जाम आईक्यू। आइए स्टार्ट करते हैं। आयुष कवच कोविड ऐप, ये किस राज्य ने स्टार्ट किया है ये ऐप? उत्तर प्रदेश राज्य ने। द्वितीय विश्व युद्ध स्मारक पदक उत्तर कोरिया को दिया गया है, किसके द्वारा? रूस द्वारा। फ़ोन को छुए बिना लेन देन एवं बैलेंस का उपयोग करने हेतु वॉइस आधारित ऐप, दो ऐप लॉन्च किए हैं, पैसा बोलेगा और भारत पे बैलेंस। इसमें फ़ोन को छूने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वॉइस आधारित ऐप हैं यानी आवाज़ आधारित ऐप हैं। तो ये किस कंपनी ने स्टार्ट किए हैं, ये ऐप लॉन्च किए हैं? ये भारत पे कंपनी ने। इसके बाद है long march five B, long march five B ये एक अंतरिक्ष रॉकेट है, ये एक अंतरिक्ष रॉकेट है और ये चाइना ने लॉन्च किया है, ठीक है। और चीन के हैनान प्रांत के दक्षिणी भाग से, चीन के हैनान प्रांत से, यहाँ से इसने ये अंतरिक्ष रॉकेट को लॉन्च किया है। अभी कल की घटना है, प्लास्टिक फैक्ट्री में गैस रिसाव से बड़ा हादसा हो गया। तो ये किस राज्य में ये हादसा हुआ है? आंध्र प्रदेश के विशाखापत्तनम में। किस गैस के रिसाव से? स्टीरीन गैस के रिसाव से। और किस प्रकार की फैक्ट्री थी? एक प्लास्टिक फैक्ट्री थी। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, किस गैस के रिसाव से वहाँ पर बड़ा हादसा हुआ? स्टीरीन गैस से। इसके बाद है मुस्तफ़ा अल काधेमी। मुस्तफ़ा अल काधेमी, इनको हाल ही में इराक के पीएम पद की शपथ दिलाई गई है। ये इराक के पीएम पद पर शपथ दिलाई गई है मुस्तफ़ा अल काधेमी। दादा दादी एवं नाना नानी अभियान नीति आयोग ने स्टार्ट किया है। दादा दादी और नाना नानी अभियान किसने शुरू किया है? नीति आयोग ने। और किसके सहयोग से? पीरामल फाउंडेशन के सहयोग से। ईरान ने मुद्रास्फीति मुद्रास्फीति से निपटने के लिए नई मुद्रा चलाई है और उस नई मुद्रा का नाम है टोमन। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं ईरानी मुद्रा का नाम है, ईरानी मुद्रा की जो इकाई है वो है रियाल, लेकिन अब मुद्रास्फीति से निपटने के लिए ये टोमन चलाई गई है और एक टोमन बराबर होता है दस हज़ार रियाल के। मनीषा सिंह का नाम हाल में बहुत चर्चित है। मनीषा सिंह को ओईसीडी का दूत बनाया गया है। आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन इसका एम्बेसडर बनाया गया है और इसको बनाया किसने है? अमेरिका ने, अमेरिका ने बनाया है। इसके बाद है लास्ट एट होम, ये रिपोर्ट कौन जारी करता है? संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यानी यूसेफ, यूनिसेफ। याद रखिएगा लॉस्ट एट होम। कृषि मूल्य एवं खरीद की व्यापक निगरानी C M A P P app, ये कृषि मूल्य एवं खरीद की व्यापक निगरानी C M A P P app, ये किस राज्य ने लॉन्च किया है? आंध्र प्रदेश राज्य ने। सीमा सड़क संगठन स्थापना दिवस, सीमा सड़क संगठन स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? सात मई को। ठीक है, आज है आठ मई, आज मनाया जाता है विश्व थैलीसीमिया दिवस। ठीक है, सा से हो गया सात और सा से हो गया सड़क। इसके बाद है इसकी स्थापना कब हुई थी? 1960 में। और ये किसके अधीन काम करता है? रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत ये वर्क करता है, सीमा सड़क संगठन, बी आर ओ बोलते हैं इसको। ठीक है, इसके बाद है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। भारत ने मैक्सिको के लिए हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन की मंजूरी दे दी है। ठीक है, लगभग काफ़ी मीट्रिक टन मात्रा में भारत ने मैक्सिको को हाल ही में हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन की मंजूरी दे दी है। OECD का पूरा नाम क्या है? OECD का पूरा नाम है आर्थिक सहयोग विकास संगठन। इसका मुख्यालय है पेरिस। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1961 में। इसके सदस्य देश कितने हैं? 36। OECD का मुख्यालय महत्वपूर्ण है, ये पेरिस याद रखिएगा, फ्रांस की राजधानी पेरिस में। OECD आर्थिक प्रगति एवं विश्व व्यापार को बढ़ावा देने वाला अंतर सरकारी आर्थिक संगठन है। ये क्या है? एक प्रकार का आर्थिक संगठन है जो व्यापार को बढ़ावा देगा और आर्थिक प्रगति को बढ़ावा देगा। नाइकर सम्मान योजना किस राज्य ने स्टार्ट की? नाइकर सम्मान योजना कर्नाटक सरकार ने शुरू की। नाइकर सम्मान योजना कर्नाटक। श्रम ब्यूरो के महानिदेशक कौन है? डीपीएस नेगी। श्रम ब्यूरो के महानिदेशक डीपीएस नेगी। OECD का गठन विकसित देशों ने किया है, इसमें विकासशील देश शामिल नहीं है। ठीक है, तो इसीलिए भारत OECD का सदस्य नहीं है। अगर क्वेश्चन आता है कि भारत OECD आर्थिक सहयोग विकास संगठन का सदस्य है, तो भारत इसका सदस्य नहीं है। ठीक है, भारत इसका मेंबर नहीं है, भारत नहीं है। इसके बाद क्यों, क्यों नहीं है? क्योंकि इसका जो, इसको डेवलप जो जिन्होंने किया है वो विकसित देशों ने किया है। आर्थिक सहयोग एवं विकास संगठन, इसका मुख्यालय है पेरिस में। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1961 में ये है। ठीक है, इसके सदस्य देश कितने हैं? 36। चलिए इसके बाद देखिए, ये है मुख्यमंत्री योगा योग योजना। मुख्यमंत्री योगा योग योजना ये त्रिपुरा राज्य सरकार ने शुरू की है और ये जो कॉलेज या यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर के छात्र हैं, उनको पाँच हज़ार रुपये मोबाइल ख़रीदने के लिए मुख्यमंत्री योगा योग योजना के तहत त्रिपुरा सरकार देगी। आईओसीएल के चेयरमैन कौन है? Shrikant Madhav Vaidya. I for India concert किसने शुरू किया था? फेसबुक ने शुरू किया था। किसने शुरू किया? फेसबुक ने स्टार्ट किया आई फॉर इंडिया कंसर्ट। इसके बाद देखिए, प्लाज्मा थेरेपी क्या है? प्लाज्मा थेरेपी इस समय कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्ति के इलाज में अपनाई जाने वाली तकनीक का नाम है प्लाज्मा थेरेपी। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे शरीर में चार प्रकार के तत्व पाए जाते हैं। एक होती है लाल रक्त कणिकाएँ आरबीसी, श्वेत रक्त कणिकाएँ डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स और प्लाज्मा। प्लाज्मा एक द्रव रूप में होता है। ठीक है, ये चार चीज़ें होती हैं। अब कोरोना वायरस से जो मरीज ठीक हो चुका है उसके शरीर के खून से एंटीबॉडी निकाल ली जाती है और उस एंटीबॉडी को निकाल करके जो संक्रमित या पीड़ित व्यक्ति है उसके शरीर में डाल करके इलाज किया जाता है। ठीक है, ये माना जाता है कि अगर कोई मरीज़ ठीक हुआ है इसका मतलब उसके शरीर में एंटीबॉडी बहुत अच्छा वर्क कर रही थी, प्रतिरोधक क्षमता उसकी अधिक थी, इसलिए उसकी एंटीबॉडी को निकाल के बीमार व्यक्ति के शरीर में प्रवेश करा के उसका इलाज किया जा रहा है। ठीक है, एक रक्तदाता, एक डोनर जो है 400 एम एल डोनेट कर सकता है ब्लड, और एक पीड़ित व्यक्ति को ठीक होने के लिए कितने प्लाज्मा की ज़रूरत पड़ती है? 400 एम एल तो वो प्लाज्मा डोनेट कर सकता है। अब व्यक्ति को ठीक होने के लिए 200 एम एल प्लाज्मा की ज़रूरत पड़ती है। अब कोरोना वायरस से यानी कि वो एक व्यक्ति दो मरीजों को सही कर सकता है। कोरोना वायरस से जब ठीक हो जाएगा तो दो हफ्ते बाद ही कोई व्यक्ति प्लाज्मा डोनेट कर सकता है। दो हफ्ते माने चौदह दिन के पहले वो प्लाज्मा डोनेट नहीं कर सकता। इसके बाद है गंगा जल में पाए जाने वाले जीवाणुभोजी वायरस। गंगा जल में पाए जाने वाले जीवाणुभोजी वायरस का नाम क्या है? उसका नाम है निंजा वायरस। जो वहाँ बैक्टीरिया जो गंगा जल में पाए जाते हैं उनको ख़त्म करने के लिए ये वायरस यूज किया जाता है, जिसका नाम है निंजा वायरस। इसके बाद देखिए 2020 जे जे, ये क्या है? एक क्षुद्र ग्रह है जो पृथ्वी के नज़दीक से हाल ही में गुजरा है। क्षुद्र ग्रह को इंग्लिश में बोलते हैं एस्टेरॉयड्स। 2020 जे जे क्षुद्र ग्रह है। इसके बाद है विजय जड़धारी।
विजय जड़धारी कौन है? ये बीज बचाओ आंदोलन के संयोजक हैं। खेतों में बिना जुताई के ही गेहूँ की खेती की उपज करने में इनका योगदान रहा। इन्होंने बीज बीज बचाओ बीज बचाओ आंदोलन के ये संयोजक हैं। आयुष संजीवनी ऐप भी लॉन्च हुआ है। और आयुष संजीवनी किससे रिलेटेड है? कोविड नाइन्टीन की रोकथाम हेतु आयुष संजीवनी ऐप बनाया गया है। विश्व थैलीसीमिया दिवस आठ मई को मनाया जाता है। यूरोपीय अंतरिक्ष वैज्ञानिकों ने पृथ्वी से एक हज़ार प्रकाश वर्ष दूर एक नए ब्लैक होल की खोज किया है। किसने? यूरोपीय अंतरिक्ष वैज्ञानिकों ने। ठीक है, यूरोप के जो वैज्ञानिक हैं उन्होंने एक नए ब्लैक होल की खोज की है जो पृथ्वी से एक हज़ार प्रकाश वर्ष दूर है। इसके बाद भारतीय मौसम विभाग ने मौसम संबंधी उप प्रभाग मौसम संबंधी उप प्रभाग में पाक अधिकृत कश्मीर यानी पीओके और प्लस गिलगित बल्तिस्तान को शामिल करके दर्शाया गया है। ठीक है, ये भारत के मौसम विभाग ने किसको अपने नक्शे में किसको अपने नक्शे में दर्शाया? पीओके और गिलगित बल्तिस्तान को। इसके बाद देखिए नीरी, नीरी क्या है? नीरी का पूरा नाम पहले हम जान लेते हैं, national environment engineering research institute, यानी हिंदी में बोलते हैं इसको राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी अनुसंधान संस्थान। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन को नागपुर में। इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठावन नागपुर में। ऑपरेशन और उन्नीस सौ अट्ठावन को ही डीआरडीओ की भी स्थापना हुई थी और नीरी की स्थापना। नीरी ना से नीरी और ना से नागपुर इसका मुख्यालय है। ठीक है, ऑपरेशन जैक बूट क्या है? ये जम्मू कश्मीर के जो आतंकवादी हैं उनको ख़त्म करने के लिए ऑपरेशन जैक बूट चलाया गया था। जा से जैक बूट और जा से जम्मू कश्मीर। इसके बाद है फोर्ब्स पत्रिका 2020 में फोर्ब्स की सूची, फोर्ब्स 2020 की सूची में भारत के टॉप अरबपतियों को दर्शाया गया है, जिसमें नाम नंबर एक पे है मुकेश अंबानी। नंबर एक पे कौन है? मुकेश अंबानी। और हैं राधा किशन दामिनी संपत्ति और शिव नाडार और मुकेश अंबानी। ठीक है, तो ये टॉप के अरबपति हैं मुकेश अंबानी, राधा किशन दामिनी संपत्ति और शिव नाडार। इसके बाद पर्यावरण आकलन प्रभाव 2020 अधिसूचना नोटिफिकेशन बोलते हैं अधिसूचना को। इस नोटिफिकेशन को किसके अंतर्गत जारी किया गया है? पर्यावरण जो संरक्षण एक्ट है उन्नीस सौ छियासी, पर्यावरण जो संरक्षण एक्ट उन्नीस सौ छियासी उसके अंतर्गत जारी किया गया है पर्यावरण आकलन प्रभाव नोटिफिकेशन को। ठीक है, पर्यावरण जो संरक्षण अधिनियम है उन्नीस सौ छियासी में पारित हुआ था, याद रखिएगा। उसी के अंतर्गत पर्यावरण आकलन प्रभाव नोटिफिकेशन को जारी किया गया। इसके बाद आईओएम क्या है? आईओएम का पूरा नाम है International Organisation of Migration. International Organisation of Migration. इसकी मुख्यालय कहाँ है? स्विट्ज़रलैंड में है। इसका मुख्यालय कहाँ है? स्विट्ज़रलैंड में। इसकी स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। इसका मुख्यालय इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आईओएम का मुख्यालय है स्विट्ज़रलैंड, ठीक है। और माइग्रेशन मीन्स होता है प्रवास करना। प्रवासों का अंत, प्रवासियों का अंतर्राष्ट्रीय संगठन है वो, उसका मुख्यालय कहाँ है? स्विट्ज़रलैंड में है। और उन्नीस सौ इक्यावन में इसकी स्थापना हुई थी। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही CURRENT AFFAIRS है। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।